नमस्कार, मैं मुकेश कुमार। तो आज हम वायुमंडल का स्तरीकरण, वायुमंडल की परतें, इस टॉपिक का अध्ययन करेंगे। मैं आपको बता देता हूं कि YouTube पर जो जानकारी मैंने सर्च की है उसमें सबसे बेहतर वायुमंडल की परतें, उससे संबंधित तथ्य मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं। आप वीडियो को पूरा देखें और मुझे बताएं क्या वास्तव में इससे बेहतर है या नहीं है। तो शुरू करते हैं। वायुमंडल की परतें। वायुमंडल के बारे में इससे पहले वाले वीडियो में हमने चर्चा की थी वायुमंडल की गैसें, धूल कण, जलवाष्प के बारे में। आज उनकी परतों के बारे में हम पढ़ रहे हैं। जैसा कि हम पढ़ते आए हैं छोटी क्लासों से लेकर यूजी पीजी लेवल तक की क्लासों में कि वायुमंडल की प्रमुख जो परत है, जो जैवमंडल के लिए सर्वाधिक उपयोगी है, वो क्षोभ मंडल है। उसके बाद समताप मंडल और उसी के अंदर 15 से 35 किलोमीटर की ऊंचाई में ओजोन गैस की सघनता, जिसे हम ओजोन परत या ओजोन मंडल कहते हैं। उसके बाद मध्य मंडल और फिर ताप या आयन मंडल और उसके बाद बाह्य मंडल, चुंबकीय मंडल और धीरे धीरे वायुमंडल बिल्कुल विरल होता जाता है। तो पृथ्वी की सतह से लेकर लगभग दस हजार किलोमीटर तक बिल्कुल हल्के रूप में वायुमंडल है, जहाँ पे हल्की गैसें हैं। तो हम शुरू करते हैं। विभिन्न मौसमी गतिविधियों जैसे तापमान, वायुदाब, गैसों के संगठन व ऊंचाई के आधार पर वायुमंडल को अनेक परतों में विभाजित किया गया। सबसे पहले मेरान महोदय ने सत्रह सौ चौवन ईस्वी में वायुमंडल को तीन परतों में बांटा था। उसके बाद लगातार नए रिसर्च होते गए, वैज्ञानिक अनुसंधान होते गए और अनेक परतों की खोज हुई। विश्व मौसम संगठन व अनेक वैज्ञानिक अनुसंधान के बाद वायुमंडल की परतों को निम्न भागों में बांटा गया। तो विश्व मौसम संगठन का मुख्यालय हमने पढ़ा था, जिनेवा में है, स्विट्जरलैंड में है। ये देखिए, ये मैंने अपने हाथ से परतों का स्तरीकरण बनाया है, बिल्कुल आप समझ पाएंगे इसमें। सबसे पहले ट्रोपोस्फियर, जो हमारे धरातलीय सतह से लेकर लगभग 12 या 13 किलोमीटर की औसत ऊंचाई तक फैली है। उसके बाद एक संकरी परत है डेढ़ किलोमीटर की, जिसे ट्रोपोपॉज क्षोभ सीमा कहते हैं। इसमें कोई मौसमी गतिविधियां नहीं होती हैं। उसके बाद समताप मंडल शुरू हो जाता है, जो लगभग 50 किलोमीटर की ऊंचाई तक फैला है।
इसी समताप मंडल में 20 से 35 किलोमीटर के मध्य ओजोन गैस अधिक पाई जाती है, जिसके आधार पर इसे ओजोन मंडल कहते हैं। उसके बाद मध्य मंडल शुरू होता है। मध्य मंडल और समताप मंडल के मध्य स्ट्रेटोपोज समताप सीमा है। तो समताप मंडल जैसे कि नाम से ही पता लग रहा है कि तापमान है बिल्कुल समान रहता है, तो ये सभी जगह समान नहीं रहता है। ये लगभग 20 किलोमीटर की ऊंचाई तक तापमान में कोई बदलाव नहीं रहता, एक समान तापमान रहता है, इसलिए इसको समताप मंडल कहते हैं। उसके बाद ओजोन गैस के कारण तापमान बढ़ता जाता है, क्योंकि ओजोन है वो अवशोषित करती है अल्ट्रावायलेट किरणों को, जिससे तापमान बढ़ता जाता है। 50 किलोमीटर से लेकर 80 किलोमीटर तक मध्य मंडल मेसोस्फीयर है, जहां पे नोक्टिलूसेंट बादल, निशादीप्त मेघ दिखाई देते हैं। और समताप मंडल में क्षोभ सीमा के ऊपर मुक्ताभ मेघ पाए जाते हैं, मदर पर्ल्स ऑफ क्लाउड। तो बात कर रहे थे हम मध्य मंडल की, जहां नोक्टिलूसेंट बादल पाए जाते हैं। मध्य मंडल और आयन मंडल या ताप मंडल के मध्य मेसोपोज मध्य सीमा है, जहां पे तापमान माइनस सौ डिग्री ऊपरी सीमा पर पाया जाता है, जो कि पृथ्वी और वायुमंडल में सबसे न्यूनतम या सर्वाधिक न्यूनतम तापमान है। उसके बाद 80 किलोमीटर से लेकर 640 किलोमीटर तक थर्मोस्फेयर या आयनोस्फीयर, तापमंडल या आयन मंडल। कुछ लोग इसे तापमंडल कहते हैं, जिसके अंदर ही आयन मंडल माना जाता है, और कुछ जलवायु वेता है इसको आयन मंडल भी कहते हैं। इसके अंदर चार परत मानी गई हैं, जो कि रेडियो तरंगों के वापस रिफ्लेक्शन जो होता है, परावर्तित होती हैं, उसके आधार पे डी, ई, एफ और जी परतें। सबसे पहले डी परत है, जहां से दीर्घ तरंगें परावर्तित होती हैं रेडियो की। उसके बाद ई में मध्यम और एफ में लघु तरंगें और जी परत में लगभग सभी तरंगें। ई परत को कैरली हेवीसाइड परत और एफ परत को एफलिटन परत कहते हैं। और आयन मंडल में ही अरोरा बोरियलिस जैसी घटनाएं हमें दिखाई देती हैं। आयन मंडल के बाद बहिर्मंडल शुरू हो जाता है, इसे बाह्य मंडल एक्सोस्फीयर कहते हैं। इसके बाद मैग्नेटोस्फीयर चुंबकीय मंडल, बहिर्मंडल लगभग 1000 किलोमीटर तक, और उसके बाद धीरे धीरे वायुमंडल बिल्कुल विरल होता जाता है। तो ये वर्तमान की परतें हैं। इसके अलावा रासायनिक परतें भी हैं, सममंडल और विषम मंडल, जो इससे अगले वीडियो में हम पढ़ेंगे। तो इसमें हम सबसे पहले क्षोभ मंडल, समताप मंडल और मध्य मंडल के बारे में इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं आगे। सबसे पहले ट्रोपोस्फेयर, क्षोभ मंडल, परिवर्तन मंडल, संवहन मंडल, कई नामों से इसको जानते हैं। वैसे ट्रोपोस्फेयर शब्द का प्रयोग ट्रिजरेंस डी बर्ट नामक वैज्ञानिक ने किया था। तो ट्रोपोस्फेयर का मतलब ही होता है परिवर्तन या मिश्रण। पृथ्वी की सतह से लगने वाली जैवमंडलीय परत, क्योंकि हम जैवमंडल में रहते हैं और क्षोभमंडल इसे ही क्षोभमंडल कहा जाता है वायुमंडल के हिसाब से देखें तो। जैवमंडलीय परत जिसमें वायुमंडलीय भार का पिचहत्तर प्रतिशत भाग स्थित है, सबसे नीचे की परत है। इस परत को ट्रोफेस, ट्रोपोस्फियर नाम टिजरेंस डी बर्ट ने दिया था। इस परत की औसत ऊंचाई तेरह किलोमीटर है। ध्रुवों पर यह आठ से नौ किलोमीटर और विषुवत रेखा पर संवहन के कारण इसकी ऊंचाई सत्रह से अठारह किलोमीटर तक व उससे भी अधिक हो जाती है। तो संवहनीय तरंगों के कारण इसे संवहनीय मंडल भी कहा जाता है। तो हमें ध्यान रखना है कि क्षोभ मंडल का ही नाम परिवर्तन मंडल है, संवहनीय मंडल है, मिश्रण मंडल है, कई नाम है इसके। और ध्रुवों पर यह कम ऊंचाई है क्योंकि तापमान कम है, और जबकि विषुवत रेखा पर तेज हवाएँ संवहनीय तरंगों को और ऊपर की ओर धकेलती हैं। तो कई बार ऐसा होता है कि जो समताप मंडल है वो विलुप्त ही हो जाता है, पूरा क्षोभ मंडल हो जाता है, ऐसी स्थिति भी आती है। आगे चलिए, सभी मौसमी घटनाएँ, संघनन, कोहरा, बादल बनना, वर्षा होना, चक्रवात, ये सभी घटनाएँ हैं वो क्षोभ मंडल में ही होती हैं। तो मानव जीवन के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो एक सामान्य सा क्वेश्चन भी बन जाता है कि कौन सी वायुमंडलीय परत मानव जीवन के लिए उपयोगी है, तो वो क्षोभ मंडल है। इस परत में एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर एक डिग्री सेंटीग्रेड या एक किलोमीटर की ऊंचाई पे 6.5 डिग्री सेंटीग्रेड व 1000 फुट पर 3.6 डिग्री फ़ारेनहाइट तापमान कम हो जाता है, जिसे सामान्य ताप पतन दर नॉर्मल लैप्स रेट भी कहते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, कई बार आ चुका है। तो देखिए एक सौ पैंसठ मीटर पे एक डिग्री सेंटीग्रेड, एक किलोमीटर या एक हजार मीटर पे साढ़े छः डिग्री सेंटीग्रेड व एक हजार फीट पे तीन पॉइंट छः डिग्री फ़ारेनहाइट तापमान कम होता है। तो ये हमें ध्यान में रखना है।
क्षोभ मंडल की ऊपरी सीमा को ट्रोपोपॉज कहते हैं। क्षोभ सीमा ट्रोपोपॉज जो डेढ़ किलोमीटर की संकरी परत है और समताप मंडल और क्षोभ मंडल को अलग करती है। तो दो क्वेश्चन बन जाते हैं इसमें। ट्रोपोपॉज की जो परत है उसकी चौड़ाई कितनी है? डेढ़ किलोमीटर, एक पॉइंट पाँच किलोमीटर। हालांकि कुछ बुक्स में एक से एक पॉइंट पाँच दिया है, लेकिन पिछली बार इसमें क्वेश्चन आ चुका है, ये UGC NET में भी आ चुका है और केवीएस का जो एग्जाम हुआ था उसमें भी आ गया है, तो उसमें एक पॉइंट पाँच किलोमीटर को ही सही माना है। तो एनसीईआरटी के अनुसार एक पॉइंट पाँच किलोमीटर ही हम मानेंगे। समताप मंडल और क्षोभ मंडल को अलग करने वाली परत कौन सी है? ट्रोपोपॉज क्षोभ सीमा है। यहाँ तापमान स्थिर रहता है, इसे मौसमी परिवर्तनों की छत भी कहते हैं, क्योंकि ट्रोपोपॉज के बाद कोई भी मौसमी घटनाएं नहीं होती। इसकी निचली सीमा पर जेट स्ट्रीम पवनें चलती हैं, तो ये भी हमें ध्यान रखना है। क्षोभ सीमा पर जनवरी में 9 किलोमीटर की ऊंचाई पर ध्रुवों के ऊपर तापमान माइनस अट्ठावन डिग्री सेंटीग्रेड तथा भूमध्य रेखा पर 17 किलोमीटर की ऊंचाई पर माइनस सत्तर डिग्री सेंटीग्रेड तापमान रहता है। तो ये हमें ध्यान में रखना है कि ध्रुवों के ऊपर तापमान कम है क्योंकि वहां पर क्षोभ मंडल की ऊंचाई कम है। भूमध्य रेखा पर संवहनीय तरंगों के कारण क्षोभ मंडल की ऊंचाई बहुत ज्यादा हो जाती है, तो वहां पर तापमान है और भी ज्यादा कम माइनस सत्रह डिग्री सेल्सियस रहता है। हालांकि सामान्य अगर हम देखते हैं तो भूमध्य रेखा पे तापमान ज्यादा पाया जाता है और चूंकि क्षोभ मंडल में ऊंचाई की ओर बढ़ते हैं तो तापमान कम होता जाता है, तो सत्रह किलोमीटर पे तापमान माइनस सत्तर डिग्री सेंटीग्रेड तक हो जाता है। इसकी ऊपरी सीमा पर समताप मंडल में पल्स क्लाउड मुक्ताभ मेघ पाए जाते हैं। क्षोभ मंडल में नहीं पाए जाते, समताप मंडल में क्षोभ सीमा के ऊपर। ये क्वेश्चन भी आरपीएससी college lecturer 2016 में, UGC NET में, स्कूल लेक्चर एग्जाम में आ चुका है। फ्लोन तथा पेंडोर्फ महोदय ने क्षोभ मंडल को चार भागों में बांटा है। ये नया क्वेश्चन है, इससे पहले आप देख लेना कहीं भी फ्लोन और पेंडोर्फ का नाम किसी भी यूट्यूब चैनल पे नहीं लिया गया है।
तो फ्लोन और पेंडोर्फ ने चार परतें क्षोभ मंडल की बताई। कौन कौन सी? सबसे पहली धरातलीय परत, उसके बाद निचली घर्षण परत और ऊपरी घर्षण परत, और इन दोनों के मध्य की सीमा है पेप्लोपोज मध्य सीमा। निश्चित रूप से अब की बार जो भी एग्जाम होंगी उसमें निश्चित रूप से क्वेश्चन आना चाहिए कि पेप्लोपोज मध्य सीमा किसको अलग करती है, तो निचली घर्षण परत और ऊपरी घर्षण परत को। और उसके बाद चौथी परत बताई थी फ्लोन और पेंडोर्फ महोदय ने, अभिवहन परत। तो ये चार परतें इन्होंने बताई थी। क्षोभ मंडल में एक मीटर की ऊंचाई की परत धरातल की सतह से लगभग एक मीटर तक मेट्रोलॉजिकल या स्टीवेंसन स्क्रीन लेवल कहलाती है। स्टीवेंसन स्क्रीन, स्टीवेंसन स्क्रीन लकड़ी का एक बॉक्स होता है जिसमें जलवायु से संबंधित उपकरण रखे जाते हैं। इस स्तर पर तापमान, वायुदाब और आर्द्रता का मापन होता है। 10 मीटर की ऊंचाई पर ब्यूफोर्ट स्क्रीन लेवल है जिस पर पवन की गति और दिशा मापी जाती है। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, इसको भी ध्यान में रखना है। 10 मीटर की ऊंचाई पर ब्यूफोर्ट स्क्रीन लेवल और 1 मीटर पर स्टीवेंसन स्क्रीन लेवल। तो ये था क्षोभ मंडल। उसके बाद स्ट्रेटोस्फीयर समताप मंडल शुरू होता है। समताप मंडल क्षोभ सीमा से लेकर लगभग 50 किलोमीटर तक, कुछ जलवायुवेत्ता 55 किलोमीटर तक भी मानते हैं, कुछ 60 या 70 भी मानते हैं, लेकिन हम इसे 50 किलोमीटर तक मानकर ही चलेंगे क्योंकि पिछले एग्जामों में जो क्वेश्चन आया था उसका राइट आंसर 50 किलोमीटर ही माना गया है। तो टिजरेंस डी बोट ने ही इसकी खोज की थी, जैसा कि क्षोभ मंडल में जो ट्रोपोस्फियर नाम दिया था टिजरेंस डी बोट ने, तो समताप मंडल की खोज भी टिजरेंस डी बोट ने सबसे पहले की थी। ट्रोपोपॉज में औसत रूप से 50 किलोमीटर की ऊंचाई तक समताप मंडल का विस्तार पाया जाता है। से ट्रोपोपॉज से क्षोभ सीमा से 50 किलोमीटर की ऊंचाई तक। और इसको समताप मंडल क्यों कहते हैं? क्योंकि 20 किलोमीटर की ऊंचाई तक तापमान में कोई परिवर्तन नहीं होता, स्थिर रहता है बिल्कुल, न तो बढ़ता है न ही कम होता है। तो ये वायुयानों के लिए भी उपयुक्त स्थान होता है, इसीलिए इसे समताप मंडल कहते हैं। नाम से ही पता लग रहा है कि तापमान समान रहता है, न तो बढ़ता है और न ही कम होता है।
अंतर्राष्ट्रीय वायुयान उड़ानों के लिए यह उत्तम क्षेत्र है। एक बात और बता देता हूं कि जो घरेलू उड़ानें हैं वो तो क्षोभ मंडल में ही उड़ती हैं। क्षोभ मंडल की जो परत है अधिकांशतः जो ट्रोपोपॉज है, क्षोभ सीमा है, उसके आसपास के क्षेत्र में ही उड़ती हैं। लेकिन जो अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें हैं जिनको बहुत लंबी उड़ान भरनी हो, जैसे मुंबई से अगर वाशिंगटन जाना हो तो वो कहाँ उड़ेंगी? वो समताप मंडल में उड़ेंगी। ओजोन गैस के कारण यहाँ ऊंचाई की तरफ जाने पर तापमान बढ़ता है, जिसे तापमान की विलोमता या प्रतिलोमन, इन्वर्जन ऑफ टेम्परेचर कहते हैं। हमने अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा था कि क्षोभ मंडल में ऊंचाई की ओर जाने पे 165 मीटर की ऊंचाई पर तापमान एक डिग्री सेंटीग्रेड कम होता है, लेकिन ओजोन परत में ओजोन गैस के कारण, क्योंकि ओजोन गैस अल्ट्रावायलेट किरणों को अवशोषित करती है, तापमान बढ़ जाता है। तो इसे तापमान की विलोमता या प्रतिलोमन कहते हैं। 15 से 35 किलोमीटर की ऊंचाई के मध्य ओजोन गैस की सघनता पाई जाती है, अतः इस क्षेत्र को ओजोन मंडल कहा जाता है और यह एक सुरक्षा कवच है हमारी पृथ्वी का। ओजोन की सघनता को डोबसन इकाई के रूप में मापा जाता है, तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। डोबसन महोदय ने इसके बारे में बताया था, इसलिए इसके नाम पर इसको डोबसन इकाई कहते हैं। स्टालर महोदय ने समताप मंडल की ऊपरी सीमा 50 किलोमीटर बताई है, जहां तापमान 0 डिग्री सेंटीग्रेड या 32 डिग्री फ़ारेनहाइट हो जाता है। इस सीमा को समताप सीमा या स्ट्रेटोपॉज कहते हैं। इसके ऊपर मध्य मंडल शुरू हो जाता है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि स्ट्रेटोपॉज किन दो परतों को अलग करता है, तो इसके ऊपर मध्य मंडल, तो मध्य मंडल और समताप मंडल को अलग करने वाली सीमा है स्ट्रेटोपॉज, समताप सीमा है, और इसमें तापमान जीरो डिग्री सेंटीग्रेड हो जाता है। अब शुरू होता है मध्य मंडल। समताप मंडल में तापमान बढ़ता है ओजोन गैस के कारण, लेकिन जैसे ही स्ट्रेटोपॉज आती है और मध्य मंडल शुरू होता है वैसी ही स्थिति बन जाती है। समताप मंडल समताप सीमा के बाद 50 से 80 किलोमीटर का भाग मध्य मंडल कहलाता है। इस मंडल में भी तापमान ऊंचाई की ओर कम होता है, जैसा कि क्षोभ मंडल में होता था। और समताप मंडल में तापमान बढ़ने लगता है ओजोन गैस के कारण।
80 किलोमीटर की ऊंचाई पर तापमान 80 किलोमीटर की ऊंचाई पर तापमान माइनस सौ डिग्री सेंटीग्रेड हो जाता है। 80 किलोमीटर के ऊपर मेसोपोज मध्य सीमा होती है, जिसके निचले भाग में तापमान माइनस अस्सी और ऊपरी सीमा पर माइनस सौ डिग्री सेंटीग्रेड हो जाता है। यह तापमान वायुमंडल का और पृथ्वी का सबसे न्यूनतम तापमान है, सबसे कम न्यूनतम तापमान है। लेकिन वायुदाब कम हो जाता है। हम जानते हैं कि तापमान कम होने पर वायुदाब बढ़ता है, लेकिन ऊंचाई की ओर मध्य मंडल में वायु की सघनता बहुत कम हो जाती है, बहुत विरल हो जाती है वायु, इसलिए वायुदाब बहुत ही कम होता है। लेकिन तापमान देखिए माइनस सौ डिग्री है और वायुदाब दशमलव जीरो वन मिली बार ही होता है। यह भाग मेसोपोज कहलाता है। इसके बाद ताप या आयन मंडल शुरू हो जाता है, जहां तापमान फिर से बढ़ने लगता है और यह बढ़ता ही जाता है। ग्रीष्म ऋतु में मध्य अक्षांशों के ऊपर इस मंडल में, मध्य मंडल में नोक्टिलुसेंट निशादीप्त मेघ पाए जाते हैं। एक है मुक्ताभ मेघ, मुक्ताभ मोतियों जैसे पल्स, वो पाए जाते हैं समताप मंडल में, और एक निशादीप्त मेघ नोक्टिलुसेंट वो पाए जाते हैं मध्य मंडल में। तो ये क्वेश्चन भी आ चुके हैं कई बार। अब हम देखते हैं दो डायग्राम जो बेरी व सोरले और स्टालर ने दिए हैं वायुमंडल की परतों से संबंधित। ये मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि ये क्वेश्चन आ चुके हैं C S I R NET में। भूविज्ञान होता है जो GEOGRAPHY वाले हैं वो भी पेपर अटेम्प्ट करते हैं, उसमें ये डायग्राम आ चुका है। केवीएस के एग्जाम में भी आ चुका है। डायग्राम दिया, ये परतों का स्तर किन वैज्ञानिकों ने प्रस्तुत किया, इसलिए ये दो डायग्राम मैं आपको बता रहा हूं। तो इनको देखिए आप, बेरी व सोरले, कई बार इसमें चोरले भी लिखा आता है, और स्टार्लर के अनुसार। तो पहला डायग्राम देखते हैं, देखिए ध्यान से, ये बेरी व सोरले के अनुसार है। इसमें परिवर्तन मंडल ट्रोपोपाज 20 किलोमीटर पर माना है, उसके बाद समताप मंडल, मध्य मंडल और ये मेसोपोज ताप मंडल। ये जो रेखाएं हैं ये तापमान को इंगित कर रही है। तो ये है सोरले और बेरी के अनुसार। इसके बाद स्टालर के अनुसार देखिए वायुमंडल की परतें स्टालर महोदय के अनुसार, इसमें परिवर्तन मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल और फिर ताप मंडल। ये जो रेखा है, आड़ी रेखा है, ये तापमान की ओर प्रदर्शित कर रही है कि पहले तापमान बढ़ता है, स्थिर रहता है, फिर वापस धीरे धीरे तापमंडल में बढ़ता जाता है।
तो आज हमने क्षोभ मंडल, समताप मंडल और मध्य मंडल के बारे में पढ़ लिया है। तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा नहीं हो जाए, इसलिए अगला वीडियो है दो दिन बाद प्रस्तुत करेंगे। अब इससे संबंधित कुछ प्रश्नोत्तर हम कर लेते हैं ताकि अभ्यास भी हो जाए। सबसे पहला क्वेश्चन है, समस्त वायुमंडलीय भार का पिचहत्तर प्रतिशत भाग किस परत में विद्यमान है? आपके पास पांच सेकंड हैं। ए है समताप मंडल, ब परिवर्तन मंडल और स आयन मंडल। तो क्या होगा इसका आंसर? परिवर्तन मंडल, बिल्कुल सही। क्षोभ मंडल को ही परिवर्तन मंडल कहते हैं। दूसरा क्वेश्चन, किस परत को मौसमी परिवर्तनों की छत कहते हैं? छत जिसके बाद कोई भी घटना घटित नहीं होती हो, मौसमी घटना घटित नहीं होती उसके बाद, वो कौन सी परत है? ट्रोपोपॉज, क्षोभ सीमा है, बिल्कुल सही। अगला, क्षोभ मंडल में सबसे कम तापमान पाया जाता है, कहां पर पाया जाएगा? ध्रुवों पर, अंटार्कटिका में या भूमध्य रेखा पर? क्या होगा? ध्रुवों पर नहीं, भूमध्य रेखा पर, क्योंकि भूमध्य रेखा पर क्षोभ मंडल है बहुत ज्यादा ऊंचाई पर होता है, लगभग सत्रह या अट्ठारह किलोमीटर पर, जबकि ध्रुवों पर सात या आठ किलोमीटर तक ही होता है। और क्षोभ मंडल में ऊंचाई पर जाने पर तापमान कम होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, डायग्राम दिया है, नीचे दिए गए वायुमंडलीय स्तरीय आरेख किसने प्रस्तुत किया था? बेरी व सोरले ने। अगला क्वेश्चन, पेप्लोपोज मध्य सीमा पाई जाती है। पेप्लोपोज क्षोभ मंडल में ऊपरी घर्षण परत और निचली घर्षण परत के मध्य। सबसे पहले समताप मंडल की खोज किसने की थी? टिजरेंस डी बोट ने, जिन्होंने ट्रोपोस्फीयर नाम भी दिया था। समताप सीमा में तापमान पाया जाता है स्ट्रेटोपोज में जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, बिल्कुल सही। क्षोभ मंडल में सामान्य ताप पतन दर होती है, काफी बार क्वेश्चन आ चुका है, नॉर्मल लैप्स रेट, तो 6.5 डिग्री प्रति मीटर गलत, 6.5 डिग्री सेंटीग्रेड प्रति किलोमीटर बिल्कुल सही, और ये भी गलत है। क्षोभ मंडल व समताप मंडल को अलग करने वाली परत कौन सी है? क्या होगा आपका आंसर? जो क्षोभ मंडल और समताप मंडल को अलग करती है, ट्रोपोपॉज, बिल्कुल सही, क्षोभ सीमा। अगला क्वेश्चन, ब्यूफोर्ट स्क्रीन लेवल पाया जाता है 10 मीटर की ऊंचाई पर, बिल्कुल सही, और एक मीटर तक स्टीवेंसन स्क्रीन लेवल होता है।
नीचे कारण व कथन दिए गए हैं, सही कूट का चुनाव करें। कथन क्या है? भूमध्य रेखा पर क्षोभ मंडल की ऊंचाई अधिक पाई जाती है, बिल्कुल सही। भूमध्य रेखा पर 17 या 18 किलोमीटर ऊंची होती है क्षोभ मंडल। कारण है कि अधिक ऊंचाई के कारण ध्रुव की अपेक्षा तापमान अधिक पाया जाता है। तापमान अधिक नहीं पाया जाता, कम पाया जाता है। तो कथन ए सही है और बी गलत है। अगला क्वेश्चन, वायुमंडल का सबसे न्यूनतम तापमान पाया जाता है कहाँ होगा? मेसोपोज में, ट्रोपोपोज में या आयन मंडल में? मेसोपोज में, मध्य सीमा में 80 किलोमीटर के बाद मध्य सीमा में तापमान माइनस सौ डिग्री सेंटीग्रेड तक हो जाता है। शेयर और सब्सक्राइब करें। नोक्टिलूसेंट बादल पाए जाते हैं निशादीप्त मेघ कहाँ पर? क्षोभ मंडल में, समताप मंडल में या मध्य मंडल में? कहाँ पाए जाएंगे? नोक्टिलूसेंट बादल मध्य मंडल में, बिल्कुल सही। और समताप मंडल में पल्स ऑफ क्लाउड, मुक्ताभ मेघ पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन, वायुमंडल की समस्त जलवायु गतिविधियां किस मंडल की विशेषता हैं? क्षोभ मंडल में, जो जैव मंडल का प्रमुख अंग है। मेसोपोज अलग करती है, किसे करती है अलग? समताप मंडल व आयन मंडल को, समताप मंडल व मध्य मंडल को या मध्य मंडल व ताप मंडल को? किसको करेगी अलग बताइए? मेसोपोज मध्य मंडल व ताप या आयन मंडल को अलग करती है। शेयर और सब्सक्राइब करें। अब आप देखिए, आपने पूरा वीडियो देखा है, क्या ये सभी तथ्य किसी यूट्यूब चैनल पे उपलब्ध हैं? अगर हैं वास्तव में तो मुझे बताइए। मुझे नहीं लगता कि सभी तथ्य उपलब्ध हैं। आपको कैसा लगा वीडियो? वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।